कोई एक दिन के प्रधार मंत्री बनाया जाया तो कौन से तीन फैसले लेंगे पाकिस्तान जो अपना कश्मिर का एरिया है वो जो अपना एरिया है वो इंडिया में ले लेंगे मेरा पहले से ही वुबन एंपार्मेंट और गर्ल चार्ड एजूकेशन पर ज्यादा स्ट्रेस हो है जो मुझे ऐसा लगता है कि जब घर की औरत अगर स्ट्रॉंग रहती है ना तो देश अबरा स्ट्रॉंग हो सकता है सबसे पहला बात यह है कि इंडिया का पॉपुलेशन इतना है उसके ओपर ध्यान देना चाहिए आपका माहोल है अगर आपको एक दिन क्ले प्रधार मंत्री बनाया जाए तो कौन से तीन फैसले लेंगी है मेरा पहले से ही वोमन एंपावर्मेंट और गर्ल चार्ड एजुकेशन पर जाधा स्ट्रेस हो है मुझे ऐसा लगता है कि जब घर की औरत अगर स्ट्रॉंग रहती है ना तो देश अमरा स्ट्रॉंग हो सकता है अब इसके पीछे रीजन यह है कि महीला जो रहती है वो सब घर को इकटा करके रखती है धले हस्बंद हो भच्चे हो जो भी हो एजुकेशन तो बाहर होती लेकेन बेसिक जो इजुकेशन होता है वो अपने भर से ही तो सबसे पहले उनका मेंटल हेल्थ उनका खुद का फिजिकल हैल्थ और बाकी का जो उनका वरल अश्चेंग थे ना यह यह चीज में मैं ज्यादा स्ट्रेस करूंगी क्योंकि मुझे एक महिला का मेंटल हेल्थ एकदम परफेक्ट रहेगा तो पूरे फामिली का रहेगा और वैसा सोशल ही हो जाएगा और देश का भी वैसे ही स्ट्रॉंग हो जाएगा पाकिस्तन जो अपना कश्मीर का एडिया है जो अपना एरिया वो इंडिया में लेंगे में सबसे पहले फैसला लेंगे कि जो है सारे देश में सबके लिए एक ही कानून लागू हो जाए ताकि यूनिफॉर्मिटी देश में आए। भारत का सब लायां सब एंगल से उद्दार कैसा होगा सब बेकारी कैसा का कंप्ली नष्ट हो जाएगा सबसे पहला बात यह कि इंडिया का पॉपुलेशन इतना है उसके ओपर ध्यान देना चाहिए यह बार से लोग आते जाते इसको पर पाबंदी लगाना चाहिए इस सबसे बड़ा पहला पहला काम रहेगा रूरल एरियास में जाके जहां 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 जो जो फैसिलेटी स्कम है हॉस्पिटल पकड़ो साम एजोकेशन पकड़ो अभी महला यह स्पेसिफिक कली बोले जाए सबसे इंपोर्टेंट चीज है जो छोटे से लेकिए हम लोग बड़े की बात करेंगे तो सबसे इंपोर्टेंट बात है कि मेंटल हेल्थ अपने को सब लोगों का सुधरना है अब की बार किसकी सरकारिया जानने के लिए न्यूच की टीम कल्यान लोग सबाशेतर पहुची दी यहाँ पर हमने जनता की राय जानी ऐसे और वीडियो देखने के लिए न्यूच प्लस को लाइक शेर और सबस्क्राइब जरूर करें मैं लता शर्मा हूँ आपके साथ वीडियो जान ले सुबित भोड़े के साथ